हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शुभम शुक्ला, आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel Shubham GS online classes में। आज के वीडियो में हम लोग भाग चौदह का हिस्सा पढ़ेंगे, संघ एवं राज्य के से संबद्ध सेवाएं, ठीक है। तो आज का वीडियो भी इंपॉर्टेंट होने वाला है, आप लोग अच्छे से पढ़िएगा और अच्छे से नोट करिएगा इसको, ठीक है। तो आज का वीडियो हम लोग स्टार्ट करते हैं। ये वाले हिस्से में हम लोगों को आ, तीन प्रकार की सेवाएं पढ़नी है। देखिए, केंद्रीय सेवाएं, अखिल भारतीय सेवाएं और राज्य के अधीन सेवाएं, ठीक है। सेंट्रल गवर्नमेंट कौन कौन सा सेवा होता है, राज्य ऑल इंडिया सर्विसेज में कौन कौन सी होते हैं, और स्टेट पीसीएस पीएससी वाला वो वाला हिस्सा हम लोगों को देखना है इसमें। तो सबसे पहले हम लोग इसमें स्टार्ट करते हैं अखिल संघ और राज्य के अधीन सेवाएं। ये पहले भाग चौदह का हिस्सा है, अनुच्छेद 308 से लेकर अनुच्छेद 323 तक इसका उल्लेख किया गया है, लेकिन इसमें से केवल दो अनुच्छेद इंपॉर्टेंट है, अनुच्छेद 312 और अनुच्छेद 315, ठीक है। तो इसी को हम अपन पढ़ेंगे। ये तीनों सेवाएं क्या क्या होती है अपन देखेंगे। पहले ये देखिए, अनुच्छेद 312 के अंतर्गत क्या बताया गया है। अखिल भारतीय सेवा, अखिल भारतीय सेवा आईएएस, आईपीएस और IFS, Indian administrative services, Indian civil service, IPS, Indian police services और आईएफएस इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज। तीन सर्विसेज किसके अंतर्गत आते हैं? अखिल भारतीय सेवाओं के अंतर्गत आते हैं। आप देखेंगे यूपीएससी एग्जाम लेते हैं, अपन डिटेल में पढ़ेंगे इसको, देख रहे हैं अपन। अब देखिए, ये अखिल भारतीय सेवाएं के अंतर्गत तीन हैं अभी, आईएएस, आईपीएस और आईएफएस। अगर नई कोई अखिल भारतीय सेवाएं न्यू, ठीक है, बनाना है, अगर कहीं नया अखिल भारतीय सेवाओं का सृजन करना है तो कौन करेगा? तो राज्यसभा के पास ये शक्ति होती है। मैंने पहले भी इसको बता चुका है। राज्यसभा, इसको लिखिएगा आप, राज्यसभा दो तिहाई बहुमत से पारित कर, दो तिहाई बहुमत से प्रस्ताव पारित कर नई अखिल भारतीय सेवाओं का निर्माण कर सकती है। राज्यसभा को ये शक्ति दी गई है। देखिए, लोकसभा से राज्यसभा की शक्ति इसी मामले में भिन्न है। नई अखिल भारतीय सेवाओं का अगर निर्माण करना है तो वो केवल राज्यसभा कर सकती है, दो तिहाई बहुमत से प्रस्ताव पारित करके। अभी तक ऐसा कोई नया सर्विसेज का निर्माण नहीं किया गया, तीन ही ठोक है अभी, ठीक है। तो ये राज्यसभा, इसीलिए लिखा हूँ, निर्माण कौन कर सकती है? राज्यसभा, दो तिहाई बहुमत से पारित करके। 315 में दिया गया संघ एवं राज्य लोक सेवा आयोग। ये संघ एवं राज्य लोक सेवा आयोग किसके अंतर्गत है? 315 के अंतर्गत है। यूपीएससी और स्टेट पीएससी, इसको अपन देखेंगे। पहले ये देखिए, तीन तरीके की भारत में सेवाएं हैं, तीन तरीके की सर्विसेज हैं, ठीक है। जो भी जॉब्स हैं गवर्नमेंट के, वो तीन तरीके के जॉब्स हैं। एक तो केंद्रीय सेवाएं, सेंट्रल, ठीक है, ये सेवाएं जो हैं वो है ना, सेंट्रल गवर्नमेंट के अधीन जो सेवाएं हैं, केंद्रीय सेवाएं, सेंट्रल सर्विसेज, सेवाएं मतलब सर्विसेज, तो सेंट्रल सर्विसेज सेंट्रल गवर्नमेंट की केंद्रीय सेवाएं। दूसरा है अखिल भारतीय सेवाएं, ऑल इंडिया सर्विसेज, और तीसरा है राज्य सेवाएं मतलब स्टेट सर्विसेज, ठीक। Central services, all India services और स्टेट सर्विसेज। अब देखिए ये तीनों क्या क्या होता है। तो केंद्रीय सेवाएं, अखिल भारतीय सेवाएं क्या, मतलब केंद्रीय सेवाएं क्या होती है, सेंट्रल गवर्नमेंट सर्विसेज।
इसकी नियुक्ति केंद्र सरकार करती है, इसके पदाधिकारियों की नियुक्ति, ठीक है, केंद्रीय सेवाओं में होती है तो सेंट्रल सर्विसेज, उसकी नियुक्ति, उसमें जो पदाधिकारी होते हैं उनकी नियुक्ति कौन करती है? केंद्र सरकार करती है। उनको वेतन भी केंद्र सरकार देती है और उनको बर्खास्त भी केंद्र सरकार करती है, ठीक है। मतलब कि वो जो केंद्रीय सेवाएं में जो अधिक पदाधिकारी हैं, ठीक है, उनकी नियुक्ति केंद्र सरकार करेगी, ठीक है, उनको सैलरी भी केंद्र सरकार देगी और उनको बर्खास्त यानी टर्मिनेट भी केंद्र सरकार करेगी। उसका पावर पूरा केंद्र सरकार के हाथ में रहता है। मतलब अब एग्जाम भी केंद्र सरकार ही कंडक्ट कराती है, ठीक है, नियुक्ति भी वही देगी, वेतन भी वही देगी, टर्मिनेट भी वही करेगी। इसके अंतर्गत कौन कौन से सेवा आते हैं? डाक सेवा, ठीक है, पोस्टल सर्विसेज, वो सेंट्रल गवर्नमेंट के अधीन सेवा है। संचार, डाक है ना, वो संचार वाला सेवा इसी के अंतर्गत आ जाता है, है ना। टेली कम्युनिकेशन सर्विसेज जो होता है वो केंद्र सरकार के अधीन सेवा आता है, जैसे कि बीएसएनएल वगैरह है, वो सब के ये केंद्रीय सेवाओं के अंतर्गत आता है। रेलवे, ये भी केंद्रीय सेवा, सेंट्रल गवर्नमेंट। और सेना, जो तीनों सेनाएं हैं, एयरफोर्स, नेवी और जो है ना, एयरफोर्स है, नेवी है और क्या है, थल सेना जो है, ठीक है, वो तीनों जो है वो किसके अंतर्गत आता है? वो भी केंद्रीय सेवाओं के अंतर्गत आता है। तो ये सब सर्विसेज जो है, और भी बहुत सारे सर्विसेज आते हैं, सबको याद रखने की जरूरत नहीं, मैं एग्जाम्पल के लिए आपको बता रहा हूँ कि तीन तरीके की सेवाएं, तीन चार तरीके की जो होती है केंद्रीय सेवाओं के अंतर्गत आती है। मतलब इनके नियुक्ति भी केंद्र सरकार करेगी, पोस्टिंग भी केंद्र सरकार देगी, सैलरी भी केंद्र सरकार देगी और टर्मिनेट करने का अधिकार भी केंद्र सरकार के हाथ में रहता है। सेकंड नंबर देखिए, अखिल भारतीय सेवाएं, all India services, IAS Indian administrative services, IPS Indian police services, IFS Indian forest services. या फॉरेन सर्विसेज नहीं है, इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज। ये जो आते हैं तीनों जो रहते हैं वो अखिल भारतीय सेवाओं के अंतर्गत आते हैं। तो अब ये देखिए, केंद्र सरकार इनके अधिकारियों के आईएएस आईपीएस की नियुक्ति कौन करेगी? केंद्र सरकार करेगी। इनके वेतन कौन देगी? देखिए केंद्र सरकार इनकी नियुक्ति करती है, यूपीएससी इनका एग्जाम लेती है, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन ये यूपीएससी एग्जाम लेती है, ठीक है। यूपीएससी एग्जाम लेके क्या करती है, you exam लेने के बाद क्या करते हैं, काडर डिसाइड कर दिया जाता है। स्टेट में भेजेंगे ना डीएम लोग को, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, कलेक्टर लोग को, तो स्टेट में भेज दिया जाता है, उसी को काडर बोलते हैं। अब काडर की नियुक्ति कर दी गई, जब सपोज किसी को मध्य प्रदेश काडर दे दिया गया तो अब वो अधिकारी कहाँ चल देगा, डीएम मध्य प्रदेश चल देगा। अब उसको वेतन जो रहेगी वो राज्य सरकार देगी। वेतन कौन देगी? राज्य सरकार देगी। उसका ट्रांसफर भी कौन करेगा? राज्य सरकार करेगा, ठीक है। तो ये सब आप देखा होगा, चीफ मिनिस्टर जो रहते हैं बहुत सारा ट्रांसफर वगैरह करते रहते हैं कलेक्टर लोग का, तो वेतन वगैरह सब राज्य सरकार देगी, ठीक है, ट्रांसफर वगैरह भी राज्य सरकार करेगी। टर्मिनेट और बर्खास्त करने का अधिकार किसको? केंद्र सरकार को। नियुक्ति का अधिकार केंद्र सरकार के पास होता है, बर्खास्त करने का अधिकार केंद्र सरकार के पास होता है, लेकिन उसको सैलरी कौन देगी? स्टेट गवर्नमेंट देगी, ठीक। तो ये जो जिसको केंद्र नियुक्ति केंद्र सरकार करती है, वेतन राज्य सरकार देती है और टर्मिनेट केंद्र सरकार करती है, वो सेवाएं कहलाती हैं अखिल भारतीय सेवाएं। तीन प्रकार की सेवाएं हैं वर्तमान में, केवल तीन प्रकार की सेवाएं जो अखिल भारतीय सेवाओं के अंतर्गत आती है, आईएएस, आईपीएस और आईएफएस। इसका फुल फॉर्म आपको लिखना है पूरा पूरा तरीके से, ठीक है।
तीसरा है राज्य सेवाएं, स्टेट सर्विसेज। इसकी नियुक्ति राज्य सरकार करेगी, वेतन भी राज्य सरकार देगी, टर्मिनेट भी राज्य सरकार करेगी। इसके अंतर्गत कौन से आते हैं? सिविल सर्विसेज, स्टेट पीसीएस वगैरह, पीएससी अपना जो है वो राज्य सरकार के अधीन सेवाएं आते हैं। जेल वाला जो सेवा है, कृषि से संबंधित सेवाएं हैं, ये सब राज्य सरकार के अधीन सेवाएं आती है। इसका नियुक्ति भी राज्य सरकार करती है, वेतन भी राज्य सरकार देगी और टर्मिनेट भी कौन करेगा? राज्य सरकार ही इन तीनों को टर्मिनेट करेगी। ठीक है, ये सब लोगों को। तो ये होता है तीन तरीके की सेवाएं अभी वर्तमान में है, अभी एग्जिस्ट करती हैं। ठीक, अब आप देखिए यूपीएससी जो है, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, उसके अध्यक्ष की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं, प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति का अधिकार है ये, ये मैंने पहले भी बताया था। नियुक्ति कौन करेगा? राष्ट्रपति। बर्खास्त करने का अधिकार भी राष्ट्रपति को है। पीएससी पब्लिक सर्विस कमीशन, इसके अध्यक्ष की नियुक्ति राज्यपाल करते हैं। इसके अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करेगा? राज्यपाल करेगा। ठीक है, ये पब्लिक सर्विस कमीशन स्टेट में रहता है, इसके अध्यक्ष की नियुक्ति कौन? राज्यपाल करेगा। लेकिन इसको हटाने का अधिकार राज्यपाल के पास नहीं है, राष्ट्रपति के पास है। नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल करता है, लेकिन हटाने का अधिकार किसके पास है? राष्ट्रपति के पास है, पीसीए, पीएससी के अध्यक्ष को। ठीक है, याद रखिएगा। अब देखिए 1947 में ICS, Indian civil services, Indian civil services का नाम बदल के आईएएस, इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज कर दिया गया था। इंडियन पुलिस का नाम बदलकर इंडियन पुलिस सर्विसेज कर दिया गया था। अब ये इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज पहला अखिल भारतीय सेवा के अंतर्गत आता है, इंडियन पुलिस सर्विसेज सेकंड अखिल भारतीय सेवा के अंतर्गत आता है। 1966 में आईएफएस, ये नया अखिल भारतीय सेवा, सेवा बनाया गया, आईएफएस को भी जोड़ दिया गया, इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज। अब ये तीसरा, ये तीन ठो है, आईएएस, आईपीएस और आईएफएस, तीन ठो अखिल भारतीय सेवाएं, ऑल इंडिया सर्विसेज। इसके जनक जन्मदाता सरदार वल्लभ भाई पटेल को माना जाता है, क्योंकि संविधान सभा में इसका प्रस्ताव ये ये सब सर्विसेज रहना चाहिए करके सरदार वल्लभ भाई पटेल ने ही रखा था। इसलिए सिविल सेवा का जन्मदाता किसको माना जाता है? सरदार वल्लभ भाई पटेल। क्वेश्चन आ चुका है, सिविल सेवा का जन्मदाता सरदार वल्लभ भाई पटेल। ठीक है, अब ये देखिए, अब इसमें ये अब ये जो कैटेगरी होती है सेंट्रल गवर्नमेंट की सर्विसेज, ऑल इंडिया सर्विसेज और स्टेट गवर्नमेंट की सर्विसेज, इसमें तीन, अब आप लोगों ने देखा होगा class one officer, class two officer, class three officer, class four officer, जब वैकेंसी निकलता है तो लिखा रहता होगा, तो वो जब देख लेते हैं कि वो क्या क्या होता है, class one officer, class two officer क्या होता है। तो देखिए क्लास वन और क्लास टू ऑफिसर राजपत्रित अधिकारी की श्रेणी में आते हैं। राजपत्रित पदाधिकारी इसको कहते हैं। राजपत्रित पदाधिकारी का मतलब क्या होता है, इनका जब नियुक्ति होगा क्लास वन और क्लास टू ऑफिसर का, तो नियुक्ति जब होगा वो, ठीक है, उनका प्रमोशन, उनका ट्रांसफर और उनको टर्मिनेट जो करेंगे वो जब करने के लिए राजपत्र में प्रकाशित होना जरूरी है उसका। ठीक है, तो क्लास वन और क्लास टू ऑफिसर जो राजपत्रित पदाधिकारी होते हैं, वो लोग क्या होता है, उनकी नियुक्ति, उनका पदा पदस्थापना, पोस्टिंग, ट्रांसफ़र, टर्मिनेशन, ये पूरा प्रोसेस जो रहता है वो राजपत्र में प्रकाशित हुए बिना नहीं हो सकता। तो ये class one class two officer. इसके अतिरिक्त class one class two officer को पदाधिकारी कहा जाता है, हाँ, class three class four officer को नहीं कहा जाता। अब ये class three class four officer को अराजपत्रित अधिकारी कहा जाता है। अराजपत्रित अधिकारी मतलब ये लोग की नियुक्ति होगी, ट्रांसफर होगा, प्रमोशन होगा, किसी भी चीज़ को क्या करना नहीं करना, मतलब कि राजपत्र में प्रकाशित करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। और ये लोग को पदाधिकारी भी नहीं कहा जाता। ये लोग पदाधिकारी की श्रेणी में आते हैं, ये लोग पदाधिकारी की श्रेणी में नहीं आते। आईएएस, आईपीएस ऑफिसर, आईएफएस, ये तीनों जो अखिल भारतीय सेवाएं हैं, ठीक है, आईएएस, आईपीएस और आईएफएस, ये तीनों में 33% पद जो रहते हैं, भारतीय प्रशासनिक अधिनियम, भारतीय प्रशासनिक सेवा अधिनियम में ये बताया गया है कि ये जो तीनों हैं आईएएस, आईपीएस और आईएफएस, इसके 33% पद प्रमोशन द्वारा भरे जाएंगे, पदोन्नति द्वारा भरे जाएंगे। 33% पद जो रहते हैं वो क्या करते हैं, प्रमोशन के द्वारा, जो नीचे में यही पीसीएस, पीएससी अधिकारी रहते हैं ना, पीसीएस के, मतलब डीएस, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर, अपर कलेक्टर और उसके बाद आपका एसडीएम वगैरह, यही लोग प्रमोट हो होके 33% पद को भरते हैं ये लोग के, आईएएस, आईपीएस, आईएफएस के। उसके बाद बाकी पदों के लिए क्या होता है, एग्जाम होता है, ठीक है। तो इसमें कुछ बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ना था, संघ एवं लोक सेवा के अधीन सेवाओं में इतना चीज़ इसमें पर्याप्त है, ठीक है। इसमें भी अब लेकिन इतना को पढ़ना जरूरी है, उसमें से क्वेश्चन जो है तो कभी-कभी आते रहते हैं, ठीक है। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो I hope आप सबको ये वीडियो पसंद आया होगा। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। जब अपन नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे इससे आधे का हिस्सा देखेंगे, तो ठीक है। तो जय हिंद, वंदे मातरम।